नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है नवयुग हिंदी व्याकरण तथा रचना का topic second class tenth course A के स्टूडेंट्स के लिए वाच्य। जी हाँ, पहला चैप्टर रचना के आधार पर वाक्य भेद अपलोड हो चुका है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। आज सेकंड चैप्टर अपलोड होने जा रहा है, जिसके बारे में ऑलरेडी मेरे चैनल पर वीडियो अपलोडेड है वाच्य के बारे में, लेकिन आज इस वीडियो में आपको नए एग्जाम्पल्स मिलेंगे नए पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग, यानी कि 2023 के पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग जो भी बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएंगे, जिस तरह से भी पूछे जाएंगे, उसके बारे में हम जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। तो सबसे पहले बच्चों को बता दें वाच्य क्या होता है। तो वाच्य क्रिया के जिस रूप से हमें ये पता चल जाए कि क्रिया का मुख्य विषय क्या है, कर्ता है, कर्म है कि भाव है, उसे कहते हैं वाच्य। कर्तरीवाच्य में हमेशा आपको याद रखना है ने लगा रहेगा, और ने ना भी लगा होगा तो भी कर्ता जो है वाक्य का केंद्र बिंदु होगा। यानी कि मान लीजिए मैंने बोला राजीव सोता है, अब प्रभाव किस पे पड़ रहा है? राजीव के ऊपर पड़ रहा है। राजीव सो रहा है तो राजीव के ऊपर ही तो प्रभाव पड़ रहा है। तो क्रिया किसके अकॉर्डिंग है यहाँ पर? कर्ता के अकॉर्डिंग है। राजीव सोता है, राजीव लड़का है, उसके अकॉर्डिंग क्रिया सोता है, है ना। तो कर्तरीवाच्य में क्रिया जो है वो कर्ता के अकॉर्डिंग होती है और इसमें अकर्मक सकर्मक दोनों क्रियाएं हो सकती हैं। याद रखिएगा कर्तरीवाच्य में भूतकाली क्रिया होती है, पास्ट टेंस, ठीक है। दूसरा परसर्ग लगा रहता है, यानी कि ने, जैसे कि मैंने आपको बताया। जैसे एग्जाम्पल है, मान लो तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी। अब आप बताइए तुलसीदास के साथ ने लगा हुआ है तो फटाफट से जाके टिक कर लेंगे, ये कर्तरीवाच्य का वाक्य है, है ना। अगर मैं बोलती तुलसीदास के द्वारा रामचरितमानस लिखी गई, अब के द्वारा आ गया, अब ये के द्वारा कहाँ आता है? तो बेटा जी ये जब के द्वारा आ गया वो आपका कर्मवाच्य हो गया, ठीक है। कर्मवाच्य की पहचान के लिए याद रखना के द्वारा और से, इन दोनों का प्रयोग होगा, लेकिन कर्मवाच्य में कर्म रहता है, कर्म रहता है और उसका आंसर आप कैसे निकालते हैं? दो तरह से प्रश्न करके, क्या और किसको। जैसे एग्जाम्पल ले लीजिए, तुलसीदास के द्वारा रामचरितमानस लिखी गई। अब मैं दो तरह के प्रश्न इसमें लगाऊंगी, अगर दोनों में से एक का भी जवाब मिल गया तो समझ लेना कर्मवाच्य है। जैसे तुलसीदास के द्वारा क्या लिखी गई, आंसर मिल गया मुझे रामचरितमानस, टिक कर दूंगी, कर्मवाच्य है। तुलसीदास के द्वारा किसको लिखी गई, ये प्रश्न का आंसर नहीं मिला, कोई बात नहीं, एक का तो मिला। तुलसीदास के द्वारा क्या लिखी गई, रामचरितमानस। क्या और किसको लगाकर जिसका भी उत्तर मिल जाता है आपको दोनों में से एक का, आप टिक कर देंगे कर्मवाच्य का वाक्य। और कर्मवाच्य में कर्म प्रधान रहता है, इतना याद रखिएगा आप, ओके। कर्तरीवाच्य में कर्ता प्रधान रहता है, कर्मवाच्य में कर्म प्रधान रहता है।
सकर्मक क्रिया इसमें ध्यान रखनी है आपको, किसमें? कर्मवाच्य में, ठीक है। अब आई बात भाववाच्य की। भाववाच्य में क्रिया किसके अकॉर्डिंग होगी? भाव के अकॉर्डिंग। और याद रखिएगा इसमें तिर्यक क्रिया भी होती है। और तिर्यक क्रिया का मतलब, अगर मान लीजिए कोई एग्जाम्पल ऐसा है जैसे बच्चे सीता ने अपने पुत्र को सुला दिया, मान लीजिए एग्जाम्पल है, सीता ने, ये एग्जाम्पल है, मान लीजिए अपने पुत्र को सुला दिया। अब बच्चा यहाँ पर क्या हो जाएगा कंफ्यूज कि मैं किसके अकॉर्डिंग काम करूं भाई, सुला दिया, ठीक है। अब सीता के साथ ने लगा हुआ है, बच्चा कहेगा कर्तृवाच्य का वाक्य है। अपने पुत्र को सुला दिया तो को लगा हुआ है, बच्चा कहेगा अपने पुत्र को बीच में कर्म है तो इसलिए कर्मवाच्य है। लेकिन आप देखिए ना तो क्रिया जो है सुला दिया कर्ता के अकॉर्डिंग है, ना ही कर्म के अकॉर्डिंग है। यहाँ पर किसके अकॉर्डिंग है? तिर्यक स्थिति। और तिर्यक स्थिति क्या होती है? तिर्यक स्थिति के अकॉर्डिंग ये होता है कि उसमें क्रिया जो है ना तो कर्ता के अकॉर्डिंग है ना कर्म के अकॉर्डिंग है, वो भाव के अकॉर्डिंग है। अब सीता ने चाहे राम को सुला दिया चाहे राम ने सीता को सुला दिया, स्थिति यहाँ पर भाव के अकॉर्डिंग है, तिर्यक स्थिति कहते हैं इसे, वो भाववाच्य के अंतर्गत आती है, ठीक है। भाववाच्य में कई वाक्य इस प्रकार से भी लिखे जाते हैं ना, आओ घूमा जाए, है ना, आओ चला जाए, ये भाववाच्य के वाक्य होते हैं। लेकिन अगर मैं लिखूंगी आओ घूमे तो ये कर्तृवाच्य का वाक्य होगा। बहुत सारे एग्जाम्पल आपको इस वीडियो में मिलेंगे, हम आपका अभ्यास प्रश्न पत्र ही आपसे सॉल्व करवाने जा रहे हैं, बस इन चीज़ों का ध्यान रख लीजिए। और भाववाच्य में कोई भी सेंटेंस जब एंड करेंगे वो जाता में एंड करेंगे। जाता कैसे, आगे एग्जाम्पल से क्लियर होगा। जैसे कि मैंने आपको अब एग्जाम्पल आपसे मैं पूछने जा रही हूँ, आप साथ साथ मुझे आंसर देते चले जाइएगा। कर्तृवाच्य से भाववाच्य का वाक्य बनाया गया है यहाँ पर, मान लो कर्तृवाच्य से भाववाच्य में बदलने के लिए क्या किया जाता है, यहाँ पर कर्ता के आगे से अथवा के द्वारा लगाएं, यानी कि बच्चों से काम नहीं किया जाता, इस तरह ये भाववाच्य के टेंस है। बच्चों से सोया जाता है, कई बार बच्चों को ये बता दिया जाता है कि भाववाच्य में असमर्थता दिखाई जाए या नहीं लगाया जाए तो भाववाच्य का टेंस है। जरूरी नहीं है हर बार नहीं आए, नहीं कर्मवाच्य में भी आ सकता है, ठीक है। तो ये कर्तृवाच्य के वाक्य हैं जैसे भाववाच्य में बदला गया। जैसे हम नहीं हंस सकते, इलेवन वाक्य है, हम नहीं हंस सकते, इसका वाक्य क्या हो जाएगा, हमसे हंसा नहीं जाता। ये जो जाता है ना, यही पहचान है भाववाच्य की, याद रखिएगा। भाववाच्य और कर्मवाच्य से जब आप कर्तृवाच्य का वाक्य बनाते हो, जैसे एग्जाम्पल है पहला, मुझसे पत्र नहीं लिखा गया, कर्तृवाच्य में ने प्रधान रहना, प्रसर्ग लगा रहेगा, तो इसमें क्या होगा, मैंने पत्र नहीं लिखा, उसका वाक्य आपका भाववाच्य और कर्मवाच्य में क्या बन गया, मुझसे पत्र नहीं लिखा गया। ठीक है, जैसे लास्ट एग्जाम्पल है, आज घूमने चला जाए, ये तो भाववाच्य का वाक्य है, है ना। अब कर्तृवाच्य का क्या है, आज घूमने चलें, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो वाक्यों की पहचान जो है वो ध्यान से करनी है, कर्तृवाच्य हो, कर्मवाच्य हो या भाववाच्य हो। ठीक है, चलिए आइए आपका प्रश्न पत्र सॉल्व करते हैं। सबसे पहले है, अध्यापक ने हमें आज नया पाठ पढ़ाया। अब इसमें वाच्य परिवर्तन करना है, लेकिन ये नहीं बोला कर्म करो, भाव करो या कर्तरी करो, कुछ नहीं, आपको अपने अकॉर्डिंग करना है, तो आप अपने अकॉर्डिंग कीजिए। अध्यापक ने हमें आज नया पाठ पढ़ाया, तो अध्यापक के द्वारा हमें आज नया पाठ पढ़ाया गया। हम इस कष्ट को नहीं सह सकते। अब हम क्या करेंगे, इसमें वाक्य चेंज करना है, लेकिन कुछ पर्टिकुलर तो नहीं बताया, हमसे इस कष्ट को नहीं सहा जा सकता। ठीक है, भगवान हमारी रक्षा करता है, भगवान के द्वारा हमारी रक्षा होती है या की जाती है। ठीक है, तो इस तरह के वाक्यों को ध्यान से करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले रूल्स दिमाग में रखने हैं आपको, कर्तृवाच्य में क्या है, कर्म में क्या है और फिर भाववाच्य में क्या है। ओके, चलो आगे देखते हैं। जैसे सिपाही ने चोर पकड़ा, माता ने बच्चों को प्यार किया, वह हमें मूर्ख समझता है, तो उसके द्वारा हमें मूर्ख समझा जाता है। ठीक है, उसके बाद आ जाइए आगे, आज हमें व्याकरण पढ़ाया गया। अब इसमें वाक्य चेंज करना है, क्या करेंगे, बस आज हमें व्याकरण पढ़ाया, खत्म। मैं बैठ नहीं सकता, भाववाच्य बना दिया, उस मुझसे बैठा नहीं जाता। सकता में वह नहीं जरूरी है कि आपका भाववाच्य का आंसर सकता में आए, वो जाता में आएगा, मुझसे बैठा नहीं जाता। आज अध्यापक ने नया पाठ पढ़ाया, आज अध्यापक के द्वारा नया पाठ पढ़ाया गया। अब वाच्य के नाम बताने, अब यहाँ से आपको पता चलेगा रात भर कैसे जागा जाएगा। अब यहाँ पे कोई प्रश्न तो बन नहीं रहा, बीच में कोई कर्म तो है नहीं, तो क्या होगा, ये भाववाच्य है। अब तो सेब नहीं खाया जाता, तो अब तो क्या नहीं खाया जाता, क्वेश्चन का आंसर मिल रहा है सेब नहीं खाया जाता, कर्मवाच्य हो गया। मुझसे हंसा भी नहीं जाता, तो हंसा भी नहीं जाता, तो भाववाच्य हो गया। फिर मोहन पुस्तक पढ़ रहा है, मोहन क्या पढ़ रहा है, मोहन पुस्तक पढ़ रहा है, पुस्तक आंसर हो गया, कर्तृवाच्य हो गया। अशोक ने संसार को शांति का उपदेश दिया, अब अशोक ने संसार को शांति का ने लगा हुआ है, कर्ता के अकॉर्डिंग है क्रिया आपकी, कर्तृवाच्य। एक व्यक्ति द्वारा ही समाज का सुधार संभव नहीं है, कर्मवाच्य हो गया। मुझसे आपका पत्र नहीं पढ़ा जाता, तो मुझसे आपका पत्र नहीं पढ़ा जाता, यह कर्मवाच्य, क्योंकि मुझसे क्या नहीं पढ़ा जाता, यहाँ पर जाता देख के भाववाच्य नहीं कर देना, क्योंकि कर्म है यहाँ पर, मुझसे आपका पत्र नहीं पढ़ा जाता, कर्मवाच्य है ये। अध्यापक ने विद्यार्थी को पढ़ाया, अध्यापक के द्वारा विद्यार्थी को पढ़ाया गया। अध्यापक विद्यालय में शिक्षा देते हैं, अध्यापकों के द्वारा विद्यालय में शिक्षा दी जाती है। हम व्याकरण पढ़ते हैं, हमारे द्वारा व्याकरण पढ़ी जाती है।
ये सारे एग्जाम्पल आपको जो है वो पीछे मिल जाएंगे, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन नंबर फोर है, जैसे भाववाच्य में बदलो, रोगी से संतरा। अब एग्जाम्पल आ गया आपके सामने, रोगी से संतरा नहीं खाया जा रहा, भाववाच्य में बदलना है, रोगी संतरा नहीं खा पा रहा। फिर आपको सूचना देता हूं, आपके लिए सूचना दी जाती है, ठीक है। उसके बाद कर्तरीवाच्य में बदलना है, हमसे गाया नहीं गया, हम गा नहीं पाए, ये कर्तरीवाच्य हो गया क्योंकि हम की प्रधानता है ना यहाँ पर। उसी प्रकार सारे एग्जाम्पल है इसी के अकॉर्डिंग। आगे देखते हैं, निर्देशानुसार वाच्य परिवर्तन करना है। महर्षि दयानंद ने आर्य समाज की स्थापना की, तो कर्म वाच्य में बदलना है, महर्षि दयानंद के द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई। मैं उठ नहीं सकता, भाववाच्य में बदलना है, मुझसे उठा नहीं जाता, जा सकता नहीं कर देना वहां पर। छात्रों द्वारा पत्र लिखा जाता है, कर्तरीवाच्य में बदलना, छात्र पत्र लिखते हैं, ठीक है। उसी प्रकार हम हन, हम नहीं हंस सकते, सौम्या सुबह को नहीं उठ सकी, सुमित द्वारा कविता पढ़ी गई, रीमा चित्र बनाती है, ये सारे वाक्यों को निर्देशानुसार परिवर्तित करके आपको यहाँ पर दे दिया गया। पृष्ठ संख्या 178 पर आ जाइए, अभ्यास प्रश्न की भाववाच्य में टेंस बदलने हैं। मैं इस गर्मी में नहीं सो सकता, तो पृष्ठ संख्या 178 पे आ जाइए। यस, मैं इस गर्मी में नहीं सो सकता, अब भाववाच्य में बदलना है, मुझसे इस गर्मी में नहीं सोया जाता, ठीक है। वे लोग शांत नहीं रह सकते, उन लोगों से शांत नहीं रहा जाता। कर्म वाच्य में बदलिए, पान वाले ने साफ बता दिया, पान वाले के द्वारा साफ बता दिया गया। नेताजी द्वारा देश के लिए अपना सब कुछ त्याग दिया गया, कर्म वाच्य में के द्वारा लगा रहता है। आंसर में ने क्यों लिख के दे दिया कि वाच्य चेंज कर दिया, पर आंसर जो है वो कर्म वाच्य का, वो क्वेश्चन ऑलरेडी कर्म वाच्य में ही है, ठीक है। यहाँ पर आपको कर्तरीवाच्य में करके दे दिया मैंने, वैसे कर्मवाच्य में बदलने के लिए वाक्य है ही नहीं, क्योंकि कर्मवाच्य में ऑलरेडी के द्वारा तो ऑलरेडी लगा ही हुआ है, क्वेश्चन ही ठीक है आपका। इन बलिदानी महिलाओं को नहीं भूल सकते, ये बलिदानी महिलाएं भुलाई नहीं जा सकती। उनके द्वारा चिट्ठियां लिखवाई गई, प्रेरणार्थक क्रिया काम किसी और से कराया तो उन्होंने चिट्ठियां लिखवाई। सुरेश बहुत मधुर गीत गाता है, सुरेश के द्वारा बहुत मधुर गीत गाया जाता है। नेताजी ने देश के लिए अपना सब कुछ त्याग दिया, नेताजी के द्वारा देश के लिए अपना सब कुछ त्याग दिया गया। सुरेश खाना खाएगा, सुरेश के द्वारा खाना खाया जाएगा। अब आगे टेंस बदलने हैं कर्तरीवाच्य में, जैसे अब मुझसे जबलपुर नहीं जाया जा सकेगा, अब मैं जबलपुर नहीं जाऊंगा, फिर जा पाऊंगा भी लिख सकते हैं आप। संगीता द्वारा आज बहुत लंबी कविता सुनाई गई, संगीता ने आज बहुत लंबी कविता सुनाई। माँ द्वारा कहानी सुनाई जा रही है, माँ कहानी सुना रही है।
मालिक के द्वारा नौकर को डांटा गया, मालिक ने नौकर को डांटा। प्रार्थना सभा में घोषणा की गई तो प्रार्थना सभा में घोषणा हुई। राजा द्वारा प्रजा को कष्ट दिए गए, राजा ने प्रजा को कष्ट दिए। वाच्य बताना है, पान वाला नया पान खा रहा है तो पान वाला क्या खा रहा है, उससे पता चल गया कर्म है, बीच में नया पान खा रहा है तो कर्मवाच्य हो गया। संसद में क्या प्रस्तुत हुआ, संसद में विधेयक प्रस्तुत हुआ। विधेयक क्या होता है, प्रस्ताव, तो कर्मवाच्य हो गया। मुझसे बैठा नहीं जाता, समर्थता दिखा दी, भाववाच्य हो गया। ठीक है, तो ये कर्तरीवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य को समझने का तरीका ही यही है कि कर्तरीवाच्य में ने लगा रहेगा, परसर्ग लगा रहेगा, परसर्ग सहित होगा, कर्मवाच्य परसर्ग रहित होगा, यानी कि विभक्ति नहीं लगी रहेगी उसके साथ, लेकिन कर्तरीवाच्य में विभक्ति लगी रहेगी। भाववाच्य में क्रिया भाव के अकॉर्डिंग होगी। भाववाच्य में कभी-कभी तिर्यक स्थिति भी आ जाती है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया है। ठीक है, इन चीजों का खास तौर पे ध्यान रखिएगा। भाववाच्य में असमर्थता भी होती है, नहीं भी लगा होता है, लेकिन जरूरी नहीं हर बार नहीं वाला वाक्य भाववाच्य ही हो। अब बहुविकल्पी प्रश्न है आपके सामने, जैसे पहला प्रश्न है आपके सामने, मुझसे पत्र नहीं लिखा गया, तो कर्तरीवाच्य वाक्य क्या होगा, मैंने पत्र नहीं लिखा। सरकार द्वारा शिक्षा पे बहुत खर्च किया जाता है, तो कर्तरीवाच्य सरकार शिक्षा पर बहुत खर्च करती है। कर्मवाच्य बनाना है, मैं यह भाषा नहीं पढ़ सकूंगा, मुझसे यह भाषा नहीं पढ़ी जा सकेगी। अशोक पुस्तक पढ़ता है, अशोक से पुस्तक पढ़ी जाती है, से और के द्वारा दोनों आने हैं कर्मवाच्य में, लेकिन यहाँ पर जाता है, अशोक पुस्तक पढ़ता है, तो यहाँ पर क्या होगा, अशोक से पुस्तक पढ़ी जाती है। ठीक है, कर्मवाच्य। निम्नलिखित वाक्य से भाववाच्य वाक्य बनाना है। जाड़ों में गर्म पानी से नहाते हैं, चाहे जाड़े सर्दियां हो या गर्मियां हो, तो जाड़ों में गर्म पानी से नहाते हैं। अब जैसे कि ये एग्जाम्पल आपके सामने है ना, कि जा मैं एक एग्जाम्पल ले लूं, सर्दियों में उससे खेला नहीं जाता, वाक्य किस वाच्य का उदाहरण हो गया, भाववाच्य का। जा इस तरह का एग्जाम्पल है, गर्मियों में खूब नहाया जाता है, तो क्रिया किसके अकॉर्डिंग हो गई, यहाँ पर भाव के अकॉर्डिंग है, भाववाच्य हो गया। तो भाववाच्य का वाक्य जाड़ों में गर्म पानी से नहाया जाता है। ठीक है, उमेश हंसा, उमेश से हंसा जाता है। इसी तरह नीचे वाक्य का वाच्य आपको बता दिया गया है। ओके, आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए और खुद कोशिश कीजिए। अगर ना समझ में आए तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि किसके अकॉर्डिंग क्या आंसर टिक हुआ है, और अगर कुछ समझ में ना आए कि क्यों हुआ है, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं आप। ठीक है, तो निम्नलिखित वाक्यों में से आगे क्वेश्चन है, जैसे आपके सामने फाइव, निम्नलिखित वाक्यों में से कर्तरीवाच्य वाले वाक्य छांटिए। अब कर्तरीवाच्य वाले वाक्य छांटने हैं, यानी कि महात्मा गांधी ने राष्ट्र को शांति और अहिंसा का संदेश दिया, अब हो गया आपका कर्तरीवाच्य। फिर दूसरे में मैं कविता पढ़ सकता हूँ। ठीक है, भाववाच्य वाले वाक्य छांटने हैं, तो इसमें कोई वाक्य ही नहीं है भाववाच्य का। लड़कों के द्वारा खूब पढ़ा गया, के द्वारा लगा हुआ है। मालती ने खाना खाया, ने लगा हुआ है। लड़की से सोया नहीं गया, ये तो है ही नहीं, लड़की से क्या नहीं हुआ, सोया नहीं गया, नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं। महेश पतंग उड़ा रहा है तो महेश है, कर्तृवाच्य है। मुझसे पत्र नहीं लिखा गया, ये आपका कर्मवाच्य है। बच्चों से शांत नहीं रहा जाता, बच्चों से क्या नहीं रहा जाता, ये भी कर्मवाच्य हो गया। नहीं, बच्चों से शांत नहीं रहा जाता, अब यहाँ पर लिख दिया गया है कि भाववाच्य वाला वाक्य है ये। अब बच्चों से शांत नहीं रहा जाता, तो ये जो बच्चों से शांत नहीं रहा जाता, तो जाता वाला जो टेंस हो गया आपका, इसमें क्या बता दिया गया, भाव की प्रधानता बताई दी, ठीक है। फिर सेवंथ क्वेश्चन है, वाक्यों में कर्मवाच्य वाले वाक्य छांटो, तो सुमित द्वारा कविता पढ़ी गई, ये भाव वाला वाक्य, सॉरी कर्म वाला वाक्य है। राजा द्वारा प्रजा को कष्ट दिए गए, द्वारा लगा हुआ है, तो ये आपका कर्मवाच्य हो गया। नवीनतम शैली के प्रश्न पूछे गए हैं, जैसे कॉलम वन में है भारत द्वारा मैच जीत लिया गया, अब द्वारा लगा तो कर्मवाच्य से ही तो जानेंगे इसको, फर्स्ट के फर्स्ट को सेकंड से मैच कर दिया। गेंदबाजों ने, ने लगा हुआ है, कर्तरीवाच्य पे चले जाएंगे, ठीक है। फिर विपक्षी बल्लेबाजों से क्रीज पर रुका नहीं जा सका, यहां पर क्या कर देंगे, थर्ड वाले पे, बस थर्ड का आंसर आप मैच कर देंगे, विपक्षी थर्ड वाले से भाववाच्य से हो जाएगा। कर्तरीवाच्य में कर्ता ही वाक्य का मुख्य केंद्र होता है, कर्म वाच्य में कर्म पर बल होता है, कर्ता पर नहीं। भाववाच्य में कर्म नहीं होता, बल भाव या क्रिया पे होता है। कर्म वाच्य और भाववाच्य में कर्ता नहीं होता। तो पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों ऑप्शन आपकी ठीक रहेंगे, ठीक है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, कर्मवाच्य में कर्ता नहीं होता, कर्मवाच्य में कर्ता गौण होता है, कर्मवाच्य में कर्ता हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। कर्मवाच्य में क्रिया कर्म के अनुसार होती है, तो ख ऑप्शन टिक किया गया, तो ख ऑप्शन में पहली ऑप्शन ही आएगी, कर्मवाच्य में कर्ता नहीं होता। भाववाच्य में कर्म नहीं होता, भाववाच्य में कर्म गौण होता है, भाववाच्य में कर्म प्रमुख होता है, भाववाच्य में क्रिया अकर्मक होती है। तो आपका फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन राइट रहेगा। भाववाच्य में कर्म नहीं होता, क्रिया अकर्मक होती है। सकर्मक क्रिया किसमें होती है? आपके कर्मवाच्य में। और अकर्मक सकर्मक दोनों किसमें होती हैं? कर्तरीवाच्य में। तो ये fifth, six, seven match the column इसी प्रकार से दे दिए गए हैं, आप इन्हें देख सकते हैं, समझ सकते हैं। कुछ ना समझ में आए आप कमेंट बॉक्स में पूछ भी सकते हैं। वाच्य की वीडियो के और भी बहुत सारे उदाहरण हैं जो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मैं बार बार कह रही हूँ, कुछ ना समझ में आया हो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, ठीक है। लेकिन वाच्य में कोई भी गड़बड़ मत कीजिएगा। चार नंबर का टॉपिक है, चार नंबर में से चार ही पूरे आने चाहिए आपके। कर्तरीवाच्य में कर्ता की प्रधानता ने लगा रहेगा, कर्म वाच्य में से के द्वारा लगा रहता है, कर्म की प्रधानता होती है, कर्म होता है बीच में, ठीक है। भाववाच्य में भाव की प्रधानता होती है और कई बार तिर्यक स्थिति भी आ जाती है, ओके।
तो ये देख लीजिए अपने क्वेश्चंस, कुछ ना समझ में आया हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जैसे टेंथ क्वेश्चन ये मान लीजिए, प्रार्थना सभा में घोषणा की गई। अब प्रार्थना सभा में क्या की गई, फर्स्ट क्वेश्चन है। तो प्रार्थना सभा में क्या की गई, घोषणा की गई, तो फर्स्ट को मिला दिया कर्मवाच्य से, ठीक है। पान वाला नया पान खा रहा है, क्या खा रहा है पान वाला, वैसे तो यहाँ पर भी कर्मवाच्य होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर किसके अकॉर्डिंग कर दिया गया, पान वाला, मतलब कर्ता, कर्ता के अकॉर्डिंग कर दिया गया। फिर मुझसे बैठा नहीं गया, ये असमर्थता दिखा दी, भाववाच्य से मिला दिया। तो ये होगी आपकी वाच्य की वीडियो कंप्लीट। आई होप ये वीडियो आपके काम आए। अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। नेक्स्ट चैप्टर पद परिचय लेकर जल्दी ही आपकी बुक का आपके सामने प्रस्तुत होंगे। Till then good bye.